गुड मॉर्निंग, आप सभी का स्वागत है SWARNREKHA PVT I T I के यूट्यूब चैनल में। इस वीडियो में electrician trade theory second year के 15 महत्वपूर्ण क्वेश्चन पे हम लोग चर्चा करेंगे, जो आपके आने वाले एग्जाम के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। क्वेश्चन को ध्यान से देखिएगा। ये आज का हमारा पहला प्रश्न है, बड़े डीसी जनरेटर मशीन के पोल कोर बनाने के लिए किस धातु का उपयोग किया जाता है? जो बड़े-बड़े डीसी जनरेटर होते हैं उसके पोल कोर किस मटेरियल का बनाया जाता है, ये प्रश्न पूछा गया। चार ऑप्शन दिए गए। पहला ऑप्शन सॉफ्ट आयरन, दूसरा ऑप्शन कास्ट आयरन, तीसरा ऑप्शन कास्ट स्टील और चौथा ऑप्शन स्टेनलेस स्टील। तो इस प्रश्न का सही जवाब होगा ऑप्शन सी, डीसी जनरेटर के पोल कोर और पोल शू कास्ट स्टील के बनाए जाते हैं। ऑप्शन सी बिल्कुल सही जवाब है। आज का हमारा दूसरा प्रश्न है, डीसी जनरेटर में फील्ड कॉइल का उद्देश्य क्या है? किस उद्देश्य से फील्ड कॉइल का प्रयोग डीसी जनरेटर में किया जाता है? चार ऑप्शन है आपके सामने, ऑप्शन को ध्यान से देखिए, इन्हीं चारों में से कोई सही जवाब है। इस प्रश्न का सही जवाब है ऑप्शन सी, कुंडली फ्लक्स का निर्माण करने के लिए ध्रुवों को चुंबकीय करना। जो फील्ड कॉइल है इसका मुख्य उद्देश्य होता है ये पोल को मैग्नेटाइज करें ताकि फ्लक्स प्रोड्यूस हो सके। आज का हमारा तीसरा प्रश्न है, डीसी जनरेटर में आर्मेचर प्रतिक्रिया का प्रभाव क्या है? जो आर्मेचर रिएक्शन होते हैं डीसी जनरेटर का, इसका इफेक्ट क्या होता है? चार ऑप्शन है आपके सामने, ऑप्शन को ध्यान से देखिए। इस प्रश्न का सही जवाब है output voltage decrease. Armature reaction जब डीसी जनरेटर में होता है तो आउटपुट वोल्टेज में डिक्रीज देखने को मिलता है। ऑप्शन बी बिल्कुल सही जवाब है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शॉर्ट और ओपन सर्किट के लिए आर्मेचर वाइंडिंग का परीक्षण करने के लिए किस उपकरण का उपयोग किया जाता है? आर्मेचर के शॉर्ट सर्किट और ओपन सर्किट के टेस्टिंग के लिए किस प्रकार के उपकरण का प्रयोग में लाया जाता है, ये प्रश्न में है। चार ऑप्शन है आपके पास। ऑप्शन ए बोल रहा है tongue tester, option B internal growler, option C external growler और option D digital multimeter. Armature के शॉर्ट सर्किट और ओपन सर्किट को फाइंड आउट करने के लिए एक्सटर्नल ग्राउलर का उपयोग में लाया जाता है। तो इस प्रश्न का सही जवाब है ऑप्शन सी। नेक्स्ट क्वेश्चन है।
आर्मेचर वाइंडिंग प्रतिरोध को मापने के लिए किस उपकरण का उपयोग किया जाता है? आर्मेचर वाइंडिंग के रेजिस्टेंस को मापने के लिए किस प्रकार के इंस्ट्रूमेंट का प्रयोग में लाया जाता है, ये प्रश्न में है। चार ऑप्शन दिए गए हैं। Option A megger, option B multimeter, option C series type ohm meter और ऑप्शन डी केल्विन ब्रिज। इस प्रश्न का सही जवाब है option D Kelvin bridge. Armature winding के प्रतिरोध को मापने के लिए केल्विन ब्रिज इंस्ट्रूमेंट का प्रयोग में लाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, डीसी मोटर की गति नियंत्रण विधि का नाम क्या है? वो कौन सा विधि है जिसका प्रयोग करके डीसी मोटर के स्पीड को कंट्रोल किया जाता है? चार मेथड नीचे दिया गया है। पहला मेथड का नाम है फील्ड डाइवर्टेड मेथड, दूसरा मेथड का नाम है फील्ड टैप्ड मेथड, तीसरा मेथड का नाम है वोल्टेज कंट्रोल मेथड और चौथा मेथड का नाम है आर्मेचर डाइवर्टेड मेथड। तो इस प्रश्न का सही जवाब होगा option D armature diverted method. Armature diverted method का प्रयोग करके डीसी मोटर की गति को कंट्रोल किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, डीसी मोटर की गति की गणना करने के लिए किस सूत्र का उपयोग किया जाता है? जो डीसी मोटर होते हैं उसके स्पीड के कैलकुलेशन के लिए किस प्रकार के फॉर्मूला का प्रयोग किया जाता है? तो इस प्रश्न का सही जवाब है option A, N is equal to E B बटा फाइव। ऑप्शन ए बिल्कुल सही जवाब है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, डीसी मोटर में ईएमएफ की गणना करने का सूत्र क्या है? डीसी मोटर के ईएमएफ की गणना किन सूत्रों के द्वारा किया जाता है? चार ऑप्शन दिए गए, ऑप्शन को ध्यान से देखिए, इन्हीं चारों में से कोई आंसर है। तो इस प्रश्न का सही जवाब है option C, E B is equal to phi Z N P बटा सिक्सटीन ए। बिल्कुल सही जवाब है सी। बढ़ते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन है, डीसी शंट मोटर में सामान्य गति से नीचे कौन सी गति नियंत्रण विधि प्रदान करता है? अगर डीसी शंट मोटर में नॉर्मल स्पीड से नीचे की गति को कंट्रोल करना है तो कौन सी मेथड को यूज कर सकते हैं? चार ऑप्शन दिए गए हैं, चारों ऑप्शन स्पीड कंट्रोल का मेथड है। A field control method, B voltage control method, C armature control method और D Ward Leonard system of speed control. तो इस प्रश्न का सही जवाब है option C armature control method. DC shunt motor में सामान्य गति से नीचे की गति नियंत्रण के लिए जो विधि है उसके लिए आर्मेचर नियंत्रण विधि का प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सी कुचालक सामग्री श्रेणी बी के कुचालक की है? आपको बताना है इन चारों में से कौन सा मटेरियल क्लास बी के अंतर्गत आता है। Option A cotton, option B bamboo, option C fibre glass और ऑप्शन डी लेदरॉइड पेपर माने चमड़े का कागज। क्लास बी के अंतर्गत फाइबर ग्लास आते हैं। तो इस प्रश्न का सही जवाब है ऑप्शन सी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, श्रेणी एफ इंसुलेशन का तापमान क्या है? एफ क्लास के जो इंसुलेशन मटेरियल होते हैं उसको मैक्सिमम कितने टेम्परेचर तक प्रयोग कर सकते हैं, ये प्रश्न में है। Option A B C D चार ऑप्शन दिए गए हैं, तो इन चारों में से बिल्कुल सही जवाब है ऑप्शन डी। जो श्रेणी एफ क्लास के इंसुलेशन मटेरियल आते हैं उन्हें 155 डिग्री सेल्सियस तक प्रयोग में लाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नियंत्रण गति ड्राइव के लिए किस प्रकार के डीसी मोटर का उपयोग किया जाता है? नियंत्रण गति ड्राइव मतलब कांस्टेंट स्पीड ड्राइव के लिए किस प्रकार के मोटर का प्रयोग किया जाता है? इस प्रश्न का सही जवाब है option B DC shunt motor. Constant speed के लिए डीसी शंट मोटर का उपयोग किया जाता है, बी बिल्कुल सही जवाब है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लिफ्ट में किस प्रकार के डीसी मोटर का उपयोग किया जाता है? Option A DC series motor, option B DC shunt motor, option C DC differential compound motor और DC cumulative compound motor. Lift में बेसिकली जो मोटर का प्रयोग किया जाता है उसका नाम है डीसी कम्युलेटिव कंपाउंड मोटर। इस प्रश्न का सही जवाब है ऑप्शन डी। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन है, गति नियंत्रण का कौन सा तरीका डीसी श्रेणी मोटर में रेटेड गति के नीचे गति देता है? आपको बताना है स्पीड कंट्रोल का वो कौन सी विधि है जिससे डीसी सीरीज मोटर में जो रेटेड स्पीड होते हैं उससे नीचे का गति प्रदान करता है। Option A field diverted method, option B tap field method, option C voltage control method और option D armature diverted method. इन चारों में से सही जवाब है आर्मेचर डाइवर्टेड मेथड। अगर डीसी सीरीज मोटर में रेटेड स्पीड से नीचे का स्पीड हमें चाहिए तो उसके लिए आर्मेचर डाइवर्टेड मेथड का प्रयोग कर सकते हैं। ये आज का हमारा आखिरी प्रश्न है।
डीसी स्टार्टर्स के प्रतिरोध को शुरू करने के लिए किस सामग्री का उपयोग किया जाता है? डीसी स्टार्टर में जो स्टार्टिंग रेजिस्टेंस है, उस रेजिस्टेंस को बनाने के लिए किस प्रकार के सामग्री का उपयोग किया जाता है, ये प्रश्न में है। Option A eureka, option B nichrome, option C manganin और ऑप्शन डी कॉन्स्टेंटाइन। तो इस प्रश्न का सही जवाब है option A eureka. DC starter के लिए जो रेजिस्टेंस का प्रयोग किया जाता है उसमें यूरेका का उपयोग में लाया जाता है। तो ये आज के हम लोग क्लास में 15 महत्वपूर्ण question second year electrician trade theory में हम लोग बात किए।